हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TRISHAKTI ACADEMY में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी उत्तराखंड polytechniccollege दर्शन नाम से एक सीरीज चल रही है, जिसमें आपको उत्तराखंड स्टेट में जितने भी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक्स हैं उनके बारे में बताया जा रहा है। तो इससे पहले हमने दो कॉलेजेस के बारे में जान लिया है, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक श्रीनगर और गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक नैनीताल। आज हम तीसरे कॉलेज की बात करेंगे, जिसे जो है हमारा Government Polytechnic Kashipur. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Government Polytechnic Kashipur में कौन-कौन सी ब्रांच हैं, एनसीसी के बारे में जानेंगे, एनएसएस के बारे में, हॉस्टल के बारे में, और प्रीवियस ईयर जो कट ऑफ रही थी, जो लास्ट स्टूडेंट वहाँ अलॉट हुआ था, कौन सी रैंक पे हुआ था, चाहे वो ग्रुप बी के लिए हो, ग्रुप ए के लिए हो या ग्रुप ई के लिए। तो हम इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देंगे, तो बने रहना है आपको लास्ट तक। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो आगे जाने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर हम आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब कुछ कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले बात करेंगे कि जो Government Polytechnic Kashipur है वहाँ कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों mechanical engineering, civil engineering, computer science and engineering, information technology, chemical engineering, electronics engineering, agricultural engineering, chemical paint technology और फार्मेसी। आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ जो अदर पॉलिटेक्निक्स हैं उनसे अलग ब्रांच हैं, जैसे आप कह सकते हैं केमिकल इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग और केमिकल पेंट इंजीनियरिंग, जो कि अभी तक हमारे जो दो पॉलिटेक्निक के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं उसमें नहीं था। तो यहाँ अगर आपको केमिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा करना है तो आप काशीपुर जो है आ सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हम आगे चलेंगे। दोस्तों यहाँ आपको एनसीसी और एनएसएस आपको दोनों प्रोवाइड हो जाएगी, दोनों यहाँ आपको मिल जाएगी। तो जिसे एनसीसी और एनएसएस लेना हो वो काशीपुर अपना कॉलेज फिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम आगे चलेंगे। हॉस्टल की अवेलेबिलिटी भी है दोस्तों, यहाँ आपको गर्ल्स हॉस्टल और बॉयज़ हॉस्टल दोनों यहाँ आपको प्रोवाइड हो जाएँगे, तो हॉस्टल भी आपको यहाँ प्रोवाइड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे मेनली जो हमारी कट ऑफ प्रीवियस ईयर्स की रहती, 2021 की नहीं मिल पाई दोस्तों, लेकिन 2020 की हमारे पास अवेलेबल है। तो उसी के बेस पे हम देखेंगे कि ग्रुप ई, ग्रुप बी और ग्रुप ए में किस स्टूडेंट को वहाँ जो है सीट मिल सकता है और किस सीट मिली है वहाँ, वो देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे ग्रुप ई की। तो ग्रुप ई में आपको मैं रैंक दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं जूम कर लेता हूँ फिर दिख जाएगा आपको।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर फोर सेवन पे राहुल रावत जी हैं और इन्हें जो है सिविल जो है यहाँ सीट अलॉट हुई है, आपको दिख रहा होगा दोस्तों। इसके बाद आप देख सकते हैं five seven nine, five eight zero, seven eight four, nine five nine, nine seven seven इतनी रैंक है। तो मैं आगे चलता हूँ, जो लास्ट रैंक होगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ भी आप रैंक देख सकते हैं तीन हज़ार चार हज़ार के आसपास की रैंक दिख रही है। आप देख सकते हैं चार हज़ार चार हज़ार पैंतालीस सौ रैंक है, छियालीस सौ रैंक है। और जो है उन्हें इन्होंने इतनी प्रेफरेंस डाली है और लास्ट में जो सीट मिली है आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी को नॉट अलॉटेड भी लिखा है और जिनको मिली है वहाँ पर लिखा गया है। ये साफ़ नहीं आ रही, इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूँगा, तो आप वहाँ से देख लेना। ऐसे ही आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर कि five eight one two rank जो है यहाँ पर छः हज़ार रैंक तक गई है। बट यहाँ पर आप देखना कि कितनी प्रेफरेंस स्टूडेंट ने डाली है और यहाँ सीट अलॉट हुई है नहीं हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ कुछ सीटें अलॉट हुई है, केमिकल इंजीनियरिंग में हुई है, लेकिन और अदर चीज़ों में नॉट अलॉटेड दिखा गया है। तो देख सकते हैं कि किस रैंक तक यहाँ पर जो है कॉलेज प्रोवाइड हुआ है। ये हम दोस्तों ग्रुप ई की बात कर रहे हैं अभी, ये भी ग्रुप ई का है, आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ग्रुप ए जो कि लेटरल एंट्री का है। तो ग्रुप ए लेटरल एंट्री में रैंक सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ। 221 रैंक है, दो सौ चौंसठ है, दो सौ पिचासी, तीन सौ तीन, तीन सौ छिहत्तर और अदर यहाँ लास्ट जो है अप्लाई किया है 908 रैंक। तो अब कितनों को मिला है कितनों को नहीं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने जो चॉइसेस भरी है सिविल, मैकेनिकल, अलग चीज़ें, और जिन्हें अलॉट हो चुका है उनके रैंक दिखा देता हूँ मैं आपको। आप देख सकते हैं अलॉटेड सिविल, सिविल कितने रैंक तक मिला है, दो सौ पिचासी रैंक तक आपको जो है सिविल मिली है। फिर आईटी नीचे हम देख लेते हैं नॉट अलॉटेड, यहाँ अलॉटेड मैकेनिकल आपको दिख रहा होगा ये वाला, तो ये कितनी रैंक पे है हम इसे देख लेते हैं। ये आपको सात सौ छियासठ रैंक पे यहाँ पर प्रोवाइड हुई है मैकेनिकल, वो भी आपको ग्रुप ए में। तो आप देख सकते हैं कि ग्रुप ए में कहाँ तक आपको इस कॉलेज में जो है एडमिशन मिल सकता है। ये स्पॉट काउंसलिंग की बात कर रहा हूँ दोस्तों, जो इंस्टीट्यूट लेवल पे होती है। एक दो आपकी जो है ऑनलाइन काउंसलिंग होंगी, उसके बाद जो है इंस्टीट्यूट लेवल की काउंसलिंग होगी। दोस्तों 2020 तक जो है तीन ऑनलाइन काउंसलिंग होती थी, लेकिन 2021 से दो ऑनलाइन काउंसलिंग हो रही है। तो इस बार देखने वाली बात रहेगी कि 2022 में कितनी ऑनलाइन काउंसलिंग होती है। तो जैसे ही इन्फॉर्मेशन आएगी दोस्तों, बहुत जल्द आपकी जो है काउंसलिंग की इन्फॉर्मेशन आने वाली है। जैसे ही काउंसलिंग पे अपडेट आएगा तो आपके सामने वो इन्फॉर्मेशन आपको जो है प्रोवाइड हो जाएगी। तो इसके बाद दोस्तों फार्मेसी की बात कर लेते हैं। तो फार्मेसी में आप देख सकते हैं 41 रैंक में अलॉट हुई है सीट, आप यहाँ देख सकते हैं अलॉटेड हुई है 41 रैंक में। इसके बाद 109 रैंक है, इसमें भी यहाँ अलॉटेड दिख रहा है, तो अलॉट हुई है इन्हें सीट। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं 150 रैंक पे जो है अलॉट हुई है सीट। इसके बाद भी स्टूडेंट ने बहुत अप्लाई किया, आप देख सकते हैं 205 रैंक, 206 रैंक, 223 रैंक, 226 रैंक, 280 और ऐसे ही ऐसे नीचे को और है, और तो और नॉट अलॉटेड, तो अलॉट नहीं हुई। आप देख सकते हैं कि फार्मेसी में कितने कम रैंक पे जो है सीट का अलॉटमेंट हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि 205 वाले को भी यहाँ पर कॉलेज नहीं मिला है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों फार्मेसी में कितना कंपटीशन है। इसके बाद दोस्तों हम आगे चलेंगे, ये भी आप देख सकते हैं, ये भी पूरा फार्मेसी का है। आप देख सकते हैं कितनी रैंक तक है, 3000 रैंक तक यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है। जिसमें कि देखिए मैं यही आपको बोल रहा था कि कैटेगरी का कितना बेनिफिट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं फीमेल है, जनरल है, निशा रावत जी है, 2918 रैंक और उन्हें सीट अलॉट हुई है। आप देख सकते हैं अलॉटेड लिखा गया है नीचे कॉर्नर में, आप देख लीजिए, जूम नहीं हो पा रहा, तो उन्हें सीट अलॉट हुई है। तो कैटेगरी का इतना रोल है दो, दोस्तों, आप देख सकते हैं उनकी कैटेगरी ए एफ है, आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों इंजीनियरिंग विदाउट जीप रैंक, तो आप देख सकते हैं दोस्तों 2021 में जो स्टूडेंट ने पेपर दिया था जीप का वो बहुत कम थे, तो जो बाद में सीट फिल करनी थी वो टेंथ के मेरिट बेस पे हुई थी, तो वही आपको आपको यहाँ पर दिया गया है कि किस बेस पे हुई थी। तो इसके बाद दोस्तों ये वीडियो यहीं पर ही ख़त्म होती है। होप आपको समझ आ चुका होगा कि Government Polytechnic Kashipur में किस रैंक तक आपको जो है कॉलेज प्रोवाइड हो जाएगा और कितनी ब्रांच वहाँ अभी चल रही हैं, कौन-कौन सी ब्रांचेज हैं, सब कुछ आपको मैंने बता दिया है। बाकी प्लेसमेंट काशीपुर का अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। और इसके बाद दोस्तों जो वीडियो रहेगी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक पित्थूवाला पे रहेगी। और तीन कॉलेज हमारे हो चुके हैं, government polytechnic Srinagar, government polytechnic Nainital और ये Government Polytechnic Kashipur. इसके बाद हम बात करेंगे केएल पॉलिटेक्निक और गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक पित्थूवाला की। तो thank you for watching this video. और आपको क्या करना है, TRISHAKTI ACADEMY को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं ऐसे ही polytechniccollege दर्शन में कोई अदर कॉलेज के साथ। Thank you for watching this video.